तो आज isro इतिहास रचने जा रहा है क्योंकि निजी रॉकेट की लॉन्चिंग हो रही है।
The rocket named Vikram-S lifted off at 11:30 a.m. local time from the southern Indian Satish Dhawan Space Center.
Hello everyone, आज इस वीडियो में हम जानेंगे isro और भारत सरकार प्राइवेट कंपनीज को स्पेस की फील्ड में लाने में इंटरेस्टेड क्यों हैं, और ये भी डिस्कस करेंगे हाल ही में लॉन्च हुए प्राइवेट rocket vikram-S के बारे में, क्या है mission prarambh और इंडियन गवर्नमेंट स्पेस टेक्नोलॉजी की फील्ड में बढ़ावा देने के लिए क्या स्टेप्स ले रही है। वीडियो शुरू करने से पहले एक क्वेश्चन, यहाँ पे दो स्टेटमेंट्स हैं, आपको इसमें से करेक्ट कौन सी है ये बताना है। पहली है mission prarambh में vikram-S तीन कस्टमर सैटेलाइट्स को सब ऑर्बिटल फ्लाइट्स के लिए कैरी करेगा। सेकंड स्टेटमेंट है सब ऑर्बिटल फ्लाइट वो व्हीकल्स होती हैं जो आउटर स्पेस में जाने में सक्षम तो हैं लेकिन इतनी तेज नहीं है कि अर्थ की ऑर्बिट में रहे। आपको इन दोनों स्टेटमेंट्स में सही कौन सी है ये बताना है। अपना आंसर लिखिए कमेंट सेक्शन में, सही आंसर आपको जानने को मिलेगा वीडियो के एंड में। नाउ रिसेंटली आपने न्यूज़ में सुना होगा vikram-S rocket isro के Sriharikota लॉन्च पैड से सक्सेसफुली लिफ्ट ऑफ कर चुका है, जो कि इंडियन प्राइवेट सेक्टर का स्पेस लॉन्च मार्केट में पहला कदम रहेगा। skyroot aerospace जो कि इंडियन स्पेस टेक्नोलॉजी की फील्ड में इंडियन स्टार्टअप है, इसने vikram-S rocket को डेवलप किया है, जो कि एक single stage sub orbital launch vehicle है जो तीन पेलोड कैरी करेगा। यहाँ पे आप पूछोगे सब ऑर्बिटल लॉन्च व्हीकल किसे कहते हैं, तो सब ऑर्बिटल फ्लाइट वो लॉन्च व्हीकल होती है जो अर्थ की ऑर्बिटल वेलोसिटी से कम रफ्तार में ट्रेवल करती है, जो स्पेस में जाने में सक्षम होती है लेकिन अर्थ की ऑर्बिट में नहीं रह सकती। नाउ आइए क्विकली डिस्कस करते हैं isro और department of space private companies को स्पेस मार्केट में लाने में इंटरेस्टेड क्यों है। देखिए, isro को फंडिंग दी जाती है बाय सेंट्रल गवर्नमेंट और एनुअल बजट चौदह से लेकर पंद्रह हजार करोड़ रहता है, जो कि ज़्यादातर रॉकेट्स सैटेलाइट्स बनाने में चला जाता है। इंडिया में स्पेस इकोनॉमी का साइज काफ़ी छोटा है अगर हम इंटरनेशनली कंपेयर करें तो। इस सेक्टर को ग्रो करने के लिए ये जरूरी है कि प्राइवेट कंपनीज इस मार्केट में उतरे। इसीलिए isro नॉलेज शेयर करेगा, जैसे कि रॉकेट एंड सैटेलाइट मैन्युफैक्चरिंग। हमेशा से इस सेक्टर में प्राइवेट कंपनीज तो थी, लेकिन वो सिर्फ रॉकेट्स के पार्ट्स या सब सिस्टम मैन्युफैक्चर करती थी। अब यहाँ पे मेन ऑब्जेक्टिव इस इंडस्ट्री का प्रोत्साहन देना है कि पार्ट्स मैन्युफैक्चरिंग से बढ़ के अब बड़े स्केल पे रॉकेट्स या सैटेलाइट्स मैन्युफैक्चर करे। यूएसए, यूरोप, रशिया, इन सभी कंट्रीज के इस फील्ड में काफ़ी बड़े कॉम्पिटिटर्स शामिल हैं, जैसे कि Boeing, SpaceX, Airbus, Virgin Galactic. लेकिन इंडिया में अभी तक ऐसा इकोसिस्टम नहीं है। भारत में ऐसा इकोसिस्टम बिल्ड करने से डिफेंस सिस्टम्स और मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री में भी एक बूस्ट आएगा, which will be a plus point for India. एक क्वेश्चन आपके मन में ये आएगा कि फॉरेन लॉन्चेस भी किए जाएंगे इसके अंडर। सो इसका आंसर है, देखिए अभी तक फॉरेन रॉकेट्स इंडिया में लॉन्च होने के लिए नहीं आए हैं अंडर प्राइवेट पार्टनरशिप। ये ऐसा रेवेन्यू सोर्स है जिसको इग्नोर नहीं किया जा सकता। देखना ये होगा in future MTCR missile technology control regime अपनी पॉलिसीज किस तरह से ड्राफ्ट करती है। इसी को मॉनिटर करने के लिए जून 2020 में इन स्पेस को बनाया गया था as an organisation under department of space. In space का पूरा टास्क यही है कि स्पेस टेक्नोलॉजी में प्राइवेट प्लेयर्स को साथ दे, including research and exploration. Interesting question यहाँ पे ये आता है कि इंडियन स्पेस इंडस्ट्री अभी तक कंपटीशन क्यों नहीं दे पाई।
इसका रीज़न है कि इंडियन स्पेस इंडस्ट्री ज़्यादातर अभी तक सप्लायर का रोल निभा रही है, फॉर एग्जांपल कंपोनेंट्स बनाने में या सब सिस्टम मैन्युफैक्चर करने में। इंडियन स्पेस इंडस्ट्री के पास उस लेवल के टेक्नोलॉजी और रिसोर्सेज नहीं है जो इंडिपेंडेंट स्पेस प्रोजेक्ट्स में इस्तेमाल किए जाएं। फॉर एग्जांपल जैसे स्पेस एक्स करती है। भारत में भी ऐसी सर्विसेज की डिमांड बहुत है, लेकिन इस ग्रोइंग डिमांड को isro पूरा नहीं कर पा रहा है। जैसे कि सैटेलाइट डेटा, स्पेस टेक्नोलॉजी या स्पेस इमेजरी की डिमांड कई सारे सेक्टर्स में है। Weather, agriculture, transport, urban development और कई सारे सेक्टर्स हैं जिनको डेटा की ज़रूरत होती है। अब वापस आते हैं skyroot के Vikram-S पे। सो Vikram-S एक single stage solid fuel rocket है जिसको पिछले दो साल से बनाया जा रहा था by the company Skyroot. Pawan Kumar और नागा भारत skyroot के फाउंडर्स हैं। इन्होंने 2018 में skyroot को हैदराबाद में सेटअप किया। 2018 के समय पे स्पेस इंडस्ट्री प्राइवेट प्लेयर्स के लिए नहीं खुली थी। Vikram-S rocket के लॉन्च को आप कंसिडर कर सकते हैं एज अ टेस्ट लॉन्च, जो कि अगले साल 2023 में लॉन्च होने वाले रॉकेट विक्रम 1 के कुछ पार्ट्स कैरी करेगा for testing purpose. So nearly 80% सारे सिस्टम्स और प्रोसेसेस की क्वालिटी को टेस्ट किया जाएगा जो अगले साल विक्रम 1 के लॉन्च में इस्तेमाल किए जाएंगे। इस लॉन्च व्हीकल के इंजन का नाम former president Shri doctor Abdul Kalam के ऑनर में कलाम 80 रखा गया है। अब वापस आते हैं उस क्वेश्चन पे जो मैंने आपसे वीडियो के स्टार्ट में पूछा था। इसका आंसर है ऑप्शन ए। दोनों स्टेटमेंट्स यहाँ पे सही हैं। आप वीडियो के एक्सप्लेनेशन से समझ गए होंगे क्वेश्चन को। सो ये था इस पूरे टॉपिक का डिटेल्ड एनालिसिस। आपको वीडियो के नोट्स डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से मिल जाएंगे। साथ ही में आप करंट अफेयर्स और न्यूज़पेपर एडिटोरियल्स भी पढ़ सकते हैं जो डेली इंस्टाग्राम और यूट्यूब कम्युनिटी पे पोस्ट किए जाते हैं। Thank you for watching.